अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। तो आज हम बनाने जा रहे हैं चिकन कोरमा।
तो चिकन कोरमा बनाने के लिए मुझे जिन जिन चीज़ों की ज़रूरत थी वो यहाँ मैंने ले ली है। तो सबसे पहले मैंने यहाँ एक के जी चिकन ले लिया और यहाँ मैंने एक कप ऑयल ले लिया, आधा कप मैंने बाद में और डाला था और यहाँ मैंने टू टेबल स्पून दही ले लिया है और ये मैंने चार मीडियम साइज़ के ऑनियंस लेके उनका पेस्ट बना लिया है और यहाँ मैंने टू टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट ले लिया है और वन और फोर टी स्पून मैंने हल्दी ले लिया है और यहाँ हाफ़ टी स्पून मैंने गरम मसाला पाउडर ले लिया। ये होममेड है, इसकी रेसिपी चैनल पे मौजूद है जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। और यहाँ एक टेबल स्पून मैंने सॉल्ट ले लिया है, आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं। और यहाँ हाफ़ टेबल स्पून मैंने खुश्क धनिया पाउडर ले लिया, हाफ़ टेबल स्पून ज़ीरा ले लिया है और हाफ़ टेबल स्पून ही मैंने लाल मिर्च पाउडर ले लिया है। और यहाँ ये मैंने कसूरी मेथी ले लिया है, ये भी मैं हाफ़ टेबल स्पून तकरीबन डाल दूँगी। और आपके पास घर में नॉर्मल खुश्क की भी मेथी हो तो आप वो भी डाल सकते हैं, ये ऑप्शनल है, ये मैं खुशबू के लिए डालूँगी, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और यहाँ मैंने टू टेबल स्पून टमाटर का पेस्ट ले लिया और ये फ्रीज़ किया हुआ टमाटर का पेस्ट है। अगर आपके पास साबित टमाटर हैं तो आप दो टमाटर लेके उनका इस तरीके से पेस्ट बना लें। तो कोरमा बनाना स्टार्ट करते हैं। उसके लिए सबसे पहले मैंने एक कढ़ाई ले लिया, उसमें मैं ये एक कप ऑयल डाल दूँगी, हाफ़ कप मैं बाद में डालूँगी। अगर आप इसी पॉइंट पे भी चाहें तो आप डेढ़ कप डाल सकते हैं। और जब ये ऑयल हल्का गर्म हो जाएगा तो फिर मैं इसमें प्याज का पेस्ट डाल दूँगी। हाँ जी, ये देखें जी ऑयल गर्म हो चुका है। अब मैं इसमें प्याज का पेस्ट डाल दूँगी। और हल्के गर्म ऑयल में मैंने प्याज का पेस्ट डाला था, वो इस वजह से कि प्याज के पेस्ट में पानी होता है। अगर आप बिल्कुल से तेज़ गर्म ऑयल में डाल देंगे तो पानी के छींटे उड़ेंगे। अब मैं इसे हाई फ्लेम पे पानी खुश्क होने तक पकाऊंगी। जब इसका पानी खुश्क हो जाएगा तो फिर तब मैं इसकी फ्लेम नॉर्मल कर दूंगी। हाँ जी, ये देखें जी प्याज का पानी तकरीबन खुश्क हो चुका है और अब मैंने इसकी फ्लेम जो है नॉर्मल कर दिया। अब मैं इसे नॉर्मल फ्लेम पे तब तक पकाऊंगी जब तक ये डार्क ब्राउन ना हो जाए। डार्क ब्राउन कलर मैं इस वजह से दूंगी ताकि कौरमे में अच्छा कलर आए। और इसे थोड़ी थोड़ी देर बाद मैं इस तरीके से हिलाती भी रहूँगी ताकि सारी साइड से सेम कलर आए।
जब तक प्याज ब्राउन होते हैं तब तक मैं दही का पेस्ट बना लूँगी। तो दही का पेस्ट बनाने के लिए मैंने यहाँ ग्रीन चटनी ले ली है और ये मैंने ऐसे बनाई है कि दो तीन मैंने सब्ज़ मिर्च ले ली है और थोड़ी सी मैंने धनिया लेके उन्हें पीस लिया है, या आप इकट्ठी भी बना के रख सकते हैं। ये तकरीबन हाफ़ टेबल स्पून मैं डाल दूँगी इसमें और इसके बाद मैं इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लूँगी। और मैं इसे अच्छे तरीके से फेंट फेंट के मिक्स करूँगी ताकि इसमें कोई लम्स बाकी ना रहें। और मिक्स करने के बाद अब मैं इसे साइड पे रख दूँगी। हाँ जी, ये देखिए जी प्याज तकरीबन ब्राउन हो चुके हैं। मैं इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दूँगी और पेस्ट डाल के उसे भी मैं प्याज के साथ ब्राउन कर लूँगी। हाँ जी, ये देखिए जी प्याज ब्राउन हो चुके हैं। अब मैं इसमें टमाटर का पेस्ट जो मैंने रखा हुआ था ये डाल दूँगी और ये डाल टमाटर का पेस्ट डालने के बाद मैं इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लूँगी। उसके बाद मैं इसमें ग्रीन चटनी डाल दूँगी, जो दही वाली चटनी मैंने बना के रखी हुई थी वो डाल दूँगी। ये देखिए जी दही की चटनी डालने के बाद मैंने इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया। अब मैं इसमें सारे स्पाइसेस डाल दूँगी।
मुझे ऑयल कम लग रहा था तो हाफ़ कप ऑयल मैंने और ऐड कर दिया है, क्योंकि कोरमे में ऑयल ज़्यादा अच्छा लगता है। आप स्टार्ट से ही डेढ़ कप ऐड कर लें। अब मैं इसमें चिकन डाल दूँगी, जो मैंने चिकन रखा हुआ था ये मैं इसमें डाल दूँगी। और इसके बाद मैं इसे तकरीबन एक मिनट के लिए भून लूँगी। ज़्यादा इसे अभी नहीं भूनना क्योंकि इससे फिर चिकन गलेगा नहीं। हाँ जी, ये देखें जी, इसे तकरीबन एक मिनट के लिए मैंने भूना था, ज़्यादा नहीं भूना, बाद में भूनेंगी। अब मैं इसमें तकरीबन दो ग्लास पानी डाल दूँगी और पानी डालने के बाद मैं इसे ढक के मीडियम टू लो फ्लेम पे गलने के लिए छोड़ दूँगी। हाँ जी, पानी तकरीबन खुश्क होने वाला है और अब मैंने इसकी फ्लेम हाई कर दी है क्योंकि चिकन गल चुका है अच्छे तरीके से। अब मैं इस पॉइंट पे इसमें मेथी डाल दूँगी, तकरीबन हाफ़ टेबल स्पून मैंने मेथी ली है और इसे हाथ की मदद से इस तरह से करके मैं डाल दूँगी। और यहाँ पानी खुश्क हो चुका है। अब मैं इसे तकरीबन दो तीन मिनट के लिए अच्छे तरीके से भून लूँगी। मैंने चिकन को दो तीन मिनट के लिए भून लिया है। आपको नज़र आ रहा होगा कि इसका ऑयल निकल आया है। अब मैं इसमें तकरीबन एक कप पानी डाल दूँगी और इसके बाद मैं इसे हल्का सा बॉयल दे दूँगी। फिर हमारा कोरमा बन के बिल्कुल तैयार है। आपको अगर ज़्यादा ग्रेवी रखनी है तो आप दो कप पानी भी डाल सकते हैं। हाँ जी, ये देखें जी, इस पॉइंट पे मैंने फ्लेम ऑफ कर दिया। हमारा कोरमा बन के बिल्कुल तैयार है। अब मैंने इसे जूलियन अदरक काट के रखी हुई थी, उससे मैं गार्निशिंग कर लूँगी। और यहाँ मैंने थोड़े से सब्ज़ धनिया ले लिया, ये मैं इस पर स्प्रिंकल कर दूँगी। आप सब्ज़ मिर्च भी काट के कर सकते हैं, जो कुछ आपको पसंद हो आप उससे गार्निशिंग कर सकते हैं। हाँ जी, ये देखें जी, ये है फाइनल लुक। हमारा कोरमा बनके बिल्कुल तैयार है। बहुत मज़े का होता है, बहुत ज़्यादा स्पाइसी भी नहीं होता, मीन्स बैलेंस स्पाइसेस होते हैं, हर तरह के लोग खा सकते हैं, हर एज के। तो उम्मीद है कि आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो इसे लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें, इसे अपने घरों में लाजमी ट्राई करें और मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं कि कैसे बना आपका कोरमा। तो अब मैं आऊँगी अपनी नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए मुझे दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।